नमस्कार दोस्तों आ गया हूं मैं एक नया वीडियो लेकर सो गाइज आज के वीडियो में हम जानेंगे कि हम हमारे फॉन में ETI Elegance TTS को कैसे सेट करते हैं हाव टू सेट ETI Elegance TTS इन अवर स्मार्ट फॉन सो गाइज आईए जानते हैं वीडियो सुरू करने से पहले जो लोग इस TTS के बारे में जानते हैं वो लोग वीडियो को प्लीज स्किप कर दे और जो लोग नहीं जानते वो वीडियो में एंड तक बने रहें सो गाइज चलिए वीडियो को सुरू करते हैं आप अगर मेरी चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना नोटिकेशन को आल पे सेट कर लेना ताकि मैं जो वीडियो अपलोड करूँ वो आपको सबसे पहले मिले और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना ज् को इंस्टोल करना है अगर आपके पास नहीं है तो डाउनलोड कर लेना है यह TTS जो है वो प्ले स्टोर पर अवेलेबल नहीं है इसलिए मैं आपको उसकी डिस प्रिक्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा तो गाइज सो गाइज हम चलते हैं अब एप्स में मैंने यह पहले गाँ प्ट्रिक्शन बॉक्स में चलते हैं फिर जिए उसके बाद हम जायंगे गया तो तो यह अर प्रफट्रिक्शाप्ट्स एप्स कर माद दो मतलब मदा है यह है यह से कर शाय हो जब आपके डानलोड थूप्स कर हो है तो गहां से भी आप कर सकते हो General Management Language and Keyboard Date and Time Accessibility General Management Language and Keyboard Date and Time 28 of 35 General Management Language and Input में General Management Navigate Up General Management Search button Language English United Text to Speech Search Text to Speech Text to Speech में Text to Speech Text to Speech तो यहां सारी TTS आईगी यह यह है गूगल TTS जो मैंने चेक रखा हुआ है अभी तो यहां मैं चेक कर लेता हुआ तो अब चेक कर लिया है अब चेक कर लिया है पर निकल जाना है वेक मार देना है सेटिंग में आना है उसके बाद आप राइट सैटिंग में आ जाना है तो पहला और उसके बाद यहां से आप प्रोफाइल लेन है सांती है ग्रामा है ग्रामबा है इतने है तो इसमें से आपको जो मरलब वो वो इस रखना है वो आप रख सकते हो तो मैंने वो ग्रीडी रखा है तो यही रखना है मुझे तो चैंसल मार देता हूं यहां से मतलब हम पीच अग्जिस कर सकते हो मतलब की कैसी रखने है आपको 20% 30% 50% स्पीच रख सकते हो यह यहां से स्पीच रेट रख सकते हो यहां कि स्पीच रेट मतलब की जो स्पीच का रेट होता है न वह रख सकते हो यहां से तो वाल्यूम आपको हमेशा मेच मीडिया पर ही चेक रखना है वाल्यूम को फिर जेनरल में है प्रोसेच पंक्चिलेशन तो वहां चेक है तो यहां से अब पंक्चिलेशन को अब पंक्चिलेशन कर सकते हो तो दिखते हैं सम है मोस्ट है ऑल है तो मोस्ट पे ही रखना है तो प्रोसेसिंग है उसमें दीजित है पेर है ट्रिपलित है तो तो हमें डीजित पे ही रखना है तो यूजब प्रिवियेशन वहां चेक है तो चेक ही रहने देना है इंट्रेशन पाजी वहां भी चेक है चेक ही रहने देना है फिर एडवास इस सेंप्लिंग रेट आता है उसमें 11 किलहर्स और 16 किलहर्स आएगा हमें 16 किलहर्स पर ही रखना है फिर आएगा ओडियो अप्टुमेज़ेशन तो ओडियो अप्टुमेज़ेशन में हमें आपको यहां चेक ही अल्ड़ेडी आपको भी यहां ही चेक रहना है और ऑप्टुमाइज पर वाल्यूम है ना फिर यूजर डिक्सिनरी यहां डिक्सिनरी एड कर सको यहां एड़ वर्द भी एड़ कर सको तो मैंने कूछ नहीं किया है अब इक्सपोड कर सकते हो डिक्सिनरी फाइल फिर फोल्ट आए का हेडर यहां से आप जो सारा सेटिंग है वह मतलब जब पहले से इस्टॉल करते हैं तब ही होता है यह कर सकते हो यह वाला फिर यहां से अब जान सकते हो इति एलगोंस के बारे में वर्जन कौन सा है फ्राइवसी यह तो यह कर लेते हैं तो यह हम्ति यहां लेंग्वेज यू सिस्टम लेंग्वेज आएगा स्पीच रेट यहां से हम स्लाइडर है रखा है मैंने पीच है वह मैंने ट्वेंटी परसेंट स्लाइडर रखा है फिर यहां से प्ले कर सकते हो कि कैसा मतलब यह रीड करता है देखिए इन स्पीच सिंस्टर सिंस्टर इंग्लीज तो इसी तरह फिरी आप रिसेट भी कर सकते हो तो फ्रेंड्स कैसा लगा दोस्तों मेरा यह वीडियो आपको कमेंट करके बताना और वीडियो अगर अच् ज्यादा लोगों तक खेयर करेंना तो अप्ले कि कर लो हो तो कमेंट को कुछें ना ओश्य है बंस आज की वीडियो इतना है कि रिकी स्फिया ऑर एक बोगाट अर वीडियो के ना